2022 में सबसे ज़्यादा चलने वाला बिजनेस का वीडियो हम आपके सामने लेकर हाजिर हो चुके हैं। आज से पहले आपने यूट्यूब पर कई बिजनेस के बारे में वीडियो देखा होगा, लेकिन दोस्तों आपने अभी तक कोई भी बिजनेस शुरू नहीं किया है। तो आज हम आपको एक शानदार बिजनेस बताने वाले हैं जो 2022 में सबसे ज़्यादा चलने वाला बिजनेस है। अगर आप ये बिजनेस करोगे तो आप एक महीने में एक लाख रुपए से पाँच लाख रुपए कमा सकते हैं। आप भी अगर ज़्यादा पैसे कमाना चाहते हैं और ख़ुद का बिजनेस ही स्टार्ट करना चाहते हैं तो दोस्तों आप ये वीडियो पूरा देखना, आपको पूरी जानकारी मिलेगी इस बिजनेस के बारे में। आपको मार्केटिंग कहाँ करनी है, मार्केटिंग सेल कैसे करनी है, कहाँ से ये चीज़ें खरीदनी है, रॉ मटेरियल कहाँ से आपको ख़रीदना है, आगे मार्केट में आपको पैक करके बेचना है या ऐसे ही सेल करना है, तमाम जानकारी आपको पूरी अपडेट इस वीडियो में मिलेगी। अगर आप खुद का बिजनेस ही स्टार्ट करना है तो कम रुपए में शुरू होने वाला ये बिजनेस है और अच्छे पैसे आप इस बिजनेस के माध्यम से कमा सकते हैं। 2022 में ये सबसे ज़्यादा चलने वाला बिजनेस है। आपने यूट्यूब पर कई वीडियो देखा होगा, कुछ लोग बिजनेस के माध्यम से सक्सेस भी हो चुके हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने जानकारी नहीं ली और ऐसे बिजनेस शुरू कर दिया, वो लोग सक्सेस नहीं हुए क्योंकि उनको पता नहीं है कि बिजनेस कैसे किया जाता है और रॉ मटेरियल कहाँ से ख़रीदना है। अगर आप सबसे ज़रूरी बात है कि आपको माल कहाँ से ख़रीदना है, अगर आप ख़रीद में ही अगर माल महंगा ख़रीदोगे तो आप मार्केट में बेचोगे कैसे, तो आप पैसे कैसे कमा सकते हैं। तो आज हर लोग पैसा कमाना चाहते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा पैसा है तो आप बड़ा बिजनेस कर सकते हैं। अगर आप कम पैसे लगाकर बिजनेस करना चाहते हैं, छोटे उद्योग करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। पूरी जानकारी इस वीडियो मिलेगी। अगर आप वीडियो पूरा देखोगे तभी आपको जानकारी पूरी मिलेगी। अगर आप वीडियो पूरा नहीं देखोगे तो आप जानकारी पूरी मिलेगी नहीं। फिर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे कर सर आपने जानकारी तो दे दी लेकिन हमारा बिजनेस सक्सेस नहीं हुआ, अच्छा पैसे नहीं कमाए। तो हम जो आप जानकारी देते हैं उनको आप पूरी फॉलो करो, उसके बाद में आप हमें बता सकते हैं। मैं आपको नंबर दूंगा, बिजनेस कैसे करना है, माल कहाँ से खरीदना है, पूरी जानकारी इस वीडियो।
वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो एक बार इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। उसके बाद में आपको बेल आइकन दिखता है, इसको भी ऑन कर लेना है। उसके बाद में आपको सभी नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना है, क्योंकि जैसे ही हम आपके फ़ायदे के बिजनेस के बारे में नया वीडियो डालेंगे सबसे पहले आपको मिल जाएगा। उसके बाद में इस वीडियो को एक लाइक भी आप कर सकते हैं। उसके बाद में आप कमेंट बॉक्स में भी हमें बता सकते हैं कि आप कौन सा बिज़नेस करना चाहते हैं, किस प्रकार का आप बिज़नेस करना चाहते हैं। सबसे कम रुपए में आप अगर बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस चैनल पर आपको हमेशा नई जानकारी दी जाती है। तो चलिए आगे की जानकारी ले लेते हैं।
अब मैं आपको जो बिजनेस बताने वाला हूँ ये है चीनी यानी खांड और शक्कर का बिजनेस। chini ka business करके आप अच्छे पैसे कमा सकते हैं। मैं आपको ये है जो गुजरात की बहुत ही बड़ी चीनी मिल है, मैं आपको अब सेठ का नंबर भी दूंगा इस वीडियो में, जो आप देख सकते हैं ये है हरीश भाई। हरीश भाई का आपको contact number मिलेगा। ये चीनी जो मिल का ऑनर है, आप इनसे बात कर सकते हैं। ये आपको क्या भाव देने वाले हैं मैं आपको रेट भी बताऊंगा, लेकिन आप इनसे अभी ऑर्डर बुक करवा सकते हैं और माल आपके गांव तक भी पहुंच जाएगा। जो भी आप राज्य मंगवाना चाहते हैं वहां तक भी पहुंच जाएगा। आप ऑनलाइन इनसे डिलीवरी करवा सकते हैं। अब सबसे ज़रूरी बात है कि अगर चीनी का बिजनेस करना है तो आपको यहाँ से कितना टन माल खरीदना होगा, कितने रुपए में आपको मिलेगा, फिर मार्केट में आपको सेल कैसे करना है। अगर सबसे ज़रूरी बात यह है कि अगर आपको बड़ा बिजनेस करना है तो आपको 10 टन ज़्यादा से ज़्यादा माल खरीद लेना, उसके बाद में मार्केट में सेल करना है। अगर आप छोटा बिजनेस करोगे तो आप 2 टन या 1 टन से ये बिजनेस शुरू कर सकते हैं शुरुआत में। फिर क्या करना है, आपको छोटे गांव से ये बिजनेस शुरू करना है। छोटे गांव में आपको 30 से 40 ऐसी जो किराने की दुकानें होती है, जो जनरल स्टोर होते हैं या जो बड़ी चाय की होटल होती है, आप उनसे भी संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि बड़ी चाय की होटल होती है वहाँ पर जो ये चीनी है उसकी ज़्यादा खपत होती है। वो भी यहाँ पर बात करें तो एक महीने के अंदर 2 से 3 क्विंटल आपसे एक जो होटल होती है वो भी आप आपसे खरीद सकता है। तो ऐसे आपको 30 से 40 आपको ऐसे सेटअप कर देना है ग्राहक को। फिर आपको एक बार सेल करना है, दो बार सेल करना है, क्योंकि मार्केट से आप 5 रुपये उनको सस्ती देगे, आप कैसे देगे वो भी बता दो। मार्केट में आपको पता है कि चीनी 40 रुपये में अपन को दुकानदार दे रहे, आपको पता है कि अपन से कितने रुपये ज़्यादा वसूल रहे। अगर ये चीनी आप अगर 35 रुपये में अपन को मिल जाए तो फिर मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे मिलेगी। उसके बाद में आपने सेटअप कर दिया, किसी भी बड़े गोदाम की आपको आवश्यकता नहीं है, आप अपने घर में ही इस माल को स्टॉक कर सकते हैं। अगर आपके पास पच्चीस से बीस तीस बाई अगर तीस से चालीस का आपके पास मकान है, आप उसमें भी स्टॉक कर सकते हैं। बड़े बाज़ार के अंदर आपको किराए पर लेने की कोई आवश्यकता नहीं। फिर आपको माल खरीदना है, जो आप देख सकते हैं यहाँ पर आप अगर दो टन माल खरीदोगे तो भी आपको मिल जाएगा, एक टन तक माल मिलेगा, इससे कम आपको माल नहीं मिलेगा। अगर आप यहाँ पर तीन तरह की आपको चीनी मिलेगी। सबसे पहले की बात करें वो आपको मिलेगी तीस रुपये नंबर एक, दो नंबर की बात करें वो मिलेगी आपको सत्ताईस रुपये में, और तीसरे नंबर की बात करें वो मिलेगी आपको बाईस रुपये में। आपको यहाँ से तीन प्रकार की चीनी मिलेगी, तीनों में से आप कोई भी एक खरीद सकते हैं। अगर आप पहले नंबर वाले खरीदोगे तो आप ये बेचोगे मार्केट में आपको पैंतीस रुपये में बेचनी पड़ेगी, और सत्ताईस वाले आप मार्केट में तीस रुपये में बेच सकते हैं, बाईस रुपये वाले आप मार्केट में अट्ठाईस से सत्ताईस रुपये तक बेच सकते हैं। अब आपको कौन सी खरीदनी है, अब मैं आपको बता दूं, आपको वो चीनी खरीदनी। आपको क्या करना है, सत्ताईस और बाईस वाले दोनों को खरीदना है। फिर आपको क्या एक छोटी मशीन ले लेनी, उसके बाद में इनको कट्टे को पैक करना आपको दोबारा।
पैक करके आपको मार्केट में सेल करना है। तो आप ये चीनी मार्केट में पैंतीस रुपये में बेचोगे तो आपको ये सस्ती भी होगी और चीनी की जो क्वालिटी है वो भी अच्छी हो जाएगी। फिर क्योंकि ये जो मार्केट वाले दुकान वाले ये मार्केट से अड़तीस रुपये में दुकान से कहीं से मार्केट से ख़रीदते हैं, आप उनको पैंतीस रुपये में दोगे तो आराम से आपसे ख़रीद ले। तो दोस्तों अब आप इन ऑनर का नंबर लीजिए और आप हाथों हाथ इनसे बात करिए और अभी माल बुक कराइए। तो आप ये देख सकते हैं ये इनके मोबाइल नंबर है, आप अभी बात कर सकते हैं और हाथों हाथ इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आज ही अपना माल बुक कराएं और अच्छा बिजनेस आज से ही शुरू करें।